हम डिस्कस करेंगे एक अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आने वाले कुछ महीनों में jawahar_lal_nehru_university non teaching post का एग्ज़ाम होगा, ईपीएफओ सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के एग्ज़ाम होगा और इग्नू का जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट का एग्ज़ाम होगा और इस तीनों एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाएगी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। तो उसी के पर्सपेक्टिव में मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लाया हूँ जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कई बार इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को और जानते हैं ग्रासलैंड एंड इंटरनेशनल बाउंड्रीज के टॉपिक को और इसमें से कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो कि हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ज़रूरी हो सकती हैं। अब ये जो आप अपनी स्क्रीन पे टॉपिक देख रहे हैं इसका आपको हिंदी में ट्रांसलेशन भी मेरे चैनल पे मिल जाएगा। आप जाके वो लूसेंट की जो बुक है हिंदी में भी डाउनलोड कर सकते हैं और उस टॉपिक से इस उस बुक से ग्रासलैंड वाले टॉपिक को आप हिंदी में जाके समझ सकते हैं। बट अभी की ये दे, ये देख लीजिए कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस टॉपिक से। अब all over in all over world जो है ग्रासलैंड दो प्रकार से होते हैं, एक ट्रॉपिकल पास्चर्स होता है, एक टेम्परेट पास्चर्स होता है। ठीक है, ये तो हो गया आपके कितने प्रकार के ग्रासलैंड्स हैं। नेक्स्ट है आपका कि ट्रॉपिकल पास्चर्स जो है कौन सी कंट्री में पाया जाता है। जी हाँ, कौन सी कंट्री में कौन सा ट्रॉपिकल पास्चर का क्या नाम है। तो अगर हम बात करें अफ्रीका में ट्रॉपिकल पास्चर्स को सवाना कहा जाता है। जी हाँ, सवाना ग्रासलैंड्स जो है वो अफ्रीका में है। कैंपोस हैं जो ब्राज़ील में है। लैनोस और हैं वेनेजुएला और कोलंबिया में। अब लैनोस को ऐसे याद रखिए, देखिए वेनेजुएला में भी एल है और कोलंबिया में भी एल है, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं लैनोस और वेलम कोलंबिया को। अब कैंपोस और ब्राज़ील में क्या है कि फुटबॉल जो है बहुत ज़्यादा पॉम्प का शो है, मतलब हाँ बहुत ज़्यादा उसमें खुशी होती है, फुटबॉलर्स का बहुत ज़्यादा एनर्जी होता है। तो आप ऐसे याद रखिए कंपोज या फिर थोड़ा सा पॉम्प वाला शो जो है वो ब्राज़ील, ब्राज़ील में सबसे अच्छे ब्राज़ील, अर्जेंटीना, ये बहुत अच्छी फुटबॉल टीम्स मानी जाती हैं। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, पॉम्प होगा तो वो ब्राज़ील है, फुटबॉल बॉल से ब्राज़ील हो गया। ठीक है, <coughs> सॉरी। अब हम नेक्स्ट टॉपिक टेम्परेट पास्चर्स की अगर बात करें, टेम्परेट पास्चर्स कैसे याद रखने हैं हमने। अब आप ये देखिए, प्रेरीज है आपका यूएसए और कनाडा में। जी हाँ, ये यूएसए है, यूएसए में प्रेरीज है। प्रेरीज अब ऐसे याद रखिए, यूएसए की जो पॉपुलेशन है वो 65% क्रिश्चियंस हैं। जी हाँ, 65% क्रिश्चियंस हैं। और वो क्रिश्चियंस क्या करते हैं, वो करते हैं चर्च में प्रेयर। तो प्रेरीज जो है वो आपको प्रेयर की तरह लग रहा हो, प्रेयर कहाँ होती है, वो क्रिश्चियंस में होती है। क्रिश्चियंस ज़्यादा कहाँ है, 65% वो है आपके यूएसए में, और यूएसए के बगल में ही है कनाडा, तो वो आपका प्रेरीज से ऐसे याद हो जाएगा। नेक्स्ट मैं अगर बात करूं पैम्पस, देखिए आपको कंपोज पैम्पोस, पैम्पो, इसे पैम्पस है लेकिन आप पंपोस बोलिए क्योंकि याद करने के लिए बहुत आसान रहेगा। तो वही आपको पॉम्प वाला फिर से नहीं लग रहा, तो आप इससे याद रखिए। देखिए अर्जेंटीना, अर्जेंटीना में भी पैम्पोस हो गया और फिर अर्जेंटीना में भी आपका फुटबॉल से रिलेटेड है और फुटबॉल क्या होता है, पॉम्प वाला शो होता है, तो पैम्पस। बस इससे आप कई लोग बोलेंगे कि सर ये कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे कि कैंपोस में भी आ, पोस आ रहा है, पैम्पोस में भी पोस आ रहा है, पर ये ऐसे याद रखना, देखिए सी और बी पास पास हैं, तो अगर कभी भी कैंपोस वाला है तो वो ब्राज़ील होगा और अगर पैम्पोस वाला पी आए तो वो आपका अर्जेंटीना होगा, ठीक है, याद रखना। लेकिन सी और बी होगा, कभी आप ये मत सोच लेना यार सी और ए नहीं, आप पास पास वाले बी सी ऐसा वाला वो है वो, ठीक है, ये ट्रिक तब काम आएगी। अब वेल्ड है साउथ अफ्रीका, अब वेल्ड को ऐसा याद रखना, वेल्डिंग हमें करनी है साउथ अफ्रीका में, क्योंकि क्रिकेट मैच से फिर आप रिलेट कर सकते हैं वेल्ड को कि वेल्डिंग होगी साउथ अफ्रीका के क्रिकेट मैच के स्टेडियम में, तो आपको वेल्ड से याद रखिएगा। अब देखिए रेंजलैंड्स और डाउन्स इन ऑस्ट्रेलिया, अब and New Zealand, and Australia और न्यूजीलैंड सबसे ज़्यादा स्लेजिंग के लिए फेमस है क्रिकेट में। तो आप ऐसे याद रखना, जब स्लेजिंग हम करते हैं तो हम किसी के क्या मोटिवेशन को डाउन करने की कोशिश करते हैं ना, वैसे ही डाउन्स, ये आपका अगर इस बुक में देखेंगे D O W N S है, ये डाउन्स है, तो स्लेजिंग से डाउन होता है किसी का मोटिवेशन, और वो कहाँ सबसे ज़्यादा होता है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, तो आपका ये दोनों आपको ऐसे रिलेट हो जाएंगे। अब देखिए steppes and in Eurasia, Ukraine और रशिया। अब देखिए रशिया हमारा सबसे पुराना मित्र और बहुत खास मित्र है, तो मित्र की तरफ क्या हमें लेना चाहिए, हमें स्टेप लेना चाहिए, कदम बढ़ाने चाहिए हमें दोस्त की तरफ। तो रशिया हमारा मित्र हो गया, स्टेप हम बढ़ा ही रहे हैं, तो आपका steppes in Russia and Ukraine हो जाएगा। तो गाइज ये वाली ट्रिक आपको, ये जितने भी नाम है ना, ये बहुत याद करने में हेल्प होगी। और ये वाली ट्रिक आप अपनी रफ कॉपी में जो आप बना रहे हैं मेरे वीडियो के साथ साथ, वो आप ज़रूर सेव कीजिए, जिससे आपको रिवीजन में बहुत आसानी हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका ग्रासलैंड्स का टॉपिक। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं सम इंपॉर्टेंट बाउंड्री लाइंस, जी हाँ, इंपॉर्टेंट बाउंड्री लाइंस कई बार और बहुत बार पूछी जाती हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, चाहे आप एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे आप autonomous bodies like JNU, IGNOU, EPFO, इन सब के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो पहला इसमें है क्वेश्चन या फिर पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है दूरंद लाइन, वो आपकी पाकिस्तान और अफगानिस्तान में है। अब ये आपको लिटरली रटना पड़ेगा कि कौन सी लाइन कहाँ है, तो आप दूरंद लाइन को पाकिस्तान और अफगानिस्तान में याद रखिए, हिंडनबर्ग लाइन को जर्मनी एंड पोलैंड के बीच में याद रखिए, फोर्टी नाइन्थ पैरेलल को आप यूएसए और कनाडा के बीच में याद रखिए, McMahon line India and China के बीच में या फिर तिब्बत के बीच में रखिए, मैगिनॉट लाइन है आपकी फ्रांस एंड जर्मनी के बीच में।
और गाइज एक और चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट डूरंड लाइन होती है, इसमें बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए याद रखना पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन होती है। अब thirty eight parallel North and South Korea, अब ऐसे याद रखना फोर्टी नाइन पैरेलल और थर्टी नाइन पैरेलल में, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे यार थर्टी नाइन पैरेलल कहाँ थी और, अ, थर्टी एट पैरेलल कहाँ थी, फोर्टी नाइन पैरेलल क्या थी, जो बड़ी होगी मतलब फोर्टी नाइन पैरेलल यूएसए और Canada as compare to North and North Korea and South Korea बहुत बड़ी हैं। जी हाँ, बहुत बड़ी है। तो बड़ी वाली डिजिट का आप यूएसए एंड कनाडा होगा, छोटी वाली डिजिट का नॉर्थ एंड साउथ कोरिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट आप बात करिए ऑर्डर और नेसी लाइन, यह आपकी जर्मनी एंड पोलैंड में। Radcliffe line India and Pakistan में है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। रेड क्लिफे लाइन कहाँ सिचुएटेड है, वो आपकी इंडिया एंड पाकिस्तान में है। सेवनटीन्थ पैरेलल आपकी India and Pakistan as claimed by Pakistan है। जी हाँ, seventeenth parallel India and Pakistan, but वो प-, पाकिस्तान क्लेम करता है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी इंपॉर्टेंट, अ, इंटरनेशनल बाउंड्रीज जो कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है from the perspective of any competitive exam. तो गाइज अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपको मेरे ब-, बता रहा, अ, मेरे द्वारा बताई गई ट्रिक्स बहुत अच्छी लगती हैं, या फिर आप चाहते हैं मैं ऐसी ही ट्रिक्स आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाऊं, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपका नेक्स्ट टाइम नोटिफिकेशन आ पाए जब मैं ऐसी किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपके लिए ट्रिक लाऊंगा। ये था आज का video. Thank you for watching.